Friends, hope you all are doing well. आज मैं आपसे बात करूंगी ghee के बारे में और ये किस तरीके से हमारे लिए हेल्पफुल है। कई लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होगा कि ghee से जो है वो वेट बढ़ता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है। ऐसा कुछ नहीं है। ghee एक बहुत अच्छा फैट है जो कि हम सबको अपनी डाइट में रखना चाहिए। कैसे है ये मैं अभी आपको बताऊंगी। सबसे पहले ghee आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करता है। क्यों करता है? क्योंकि ये एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, it's a very strong antioxidant. और ghee जो होता है, आप जो भी फूड प्रोडक्ट्स खाते हैं जिनमें कि फैट सॉल्युबल विटामिन होते हैं, जैसे कि विटामिन ए, डी, ई, के, और फैट सॉल्युबल मिनरल होते हैं, उनको उस फूड से एब्जॉर्ब करने में मदद करता है और जिससे कि आपकी जो डेफिशिएंसी होती है इन विटामिन की वो ईजिली दूर हो जाती है। ये बहुत कारगर है विटामिन डी को एब्जॉर्ब करने में, जो मैं आपको बोल भी चुकी हूँ, अपना वीडियो भी बना चुकी हूँ कि आप जब विटामिन डी खाते हैं तो वो किसी फैट के साथ खाएं, या तो दूध के साथ खाएं, या कोई फैटी चीज़ होनी चाहिए। And ghee is one of the best fat you can have with vitamin D, क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा करता है। तो दूसरे अगर हम बात करें तो ये स्किन और हेयर के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये as I said it is a very strong antioxidant. आपके स्किन के जो भी pigmentation का इश्यू है, स्किन एजिंग हो रही है, रिंकल्स, फाइन लाइंस, इनको दूर करेगा। अगर आप अपनी नेवल पे थोड़ा सा ghee रोज़ सुबह लगा लें या रात में लगा के सो जाएं या सुबह लगा लें खाने से पहले, तो आपकी जो स्किन है उसमें अलग सा ग्लो आएगा। मैं रोज़ अपने जो नेवल है उसमें ghee और हल्दी रोज़ सुबह उठ करके लगाती हूँ। उससे आपके लिप्स क्रैक नहीं होंगे, आपकी जो फाइन लाइंस हैं वो दूर होंगी, dark spots, pigmentation, hyper pigmentation, इन सब चीज़ों को ghee हेल्प करेगा। आपके जो ग्रे हेयर होते हैं या हेयर फॉल है उसमें भी जो है ghee बहुत हेल्पफुल है। आ, ghee की, ghee का ट्रीटमेंट आपका को जो मैं बेस्ट बता रही हूँ, आप ghee को अपनी नेवल पे रोज़ अप्लाई करें हल्दी के साथ। अगर आपको लगता है कि कपड़े स्टेन हो जाएंगे तो आ, जो ghee है उसको सीधे थोड़ा सा हल्का सा ghee जो है वो अप्लाई करें अपनी नेवल में, आपको खुद फ़र्क थोड़े दिनों में दिखने लगेगा। लेकिन शर्त यह है कि ghee गाय का होना चाहिए और प्योर होना चाहिए। ये नहीं कि आप कोई सा भी ब्रांड का ghee लें, आपको बिल्कुल इसके बारे में आइडिया होना चाहिए कि ghee प्योर ghee आप ला रहे हैं और प्योर ghee ही अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप अपनी नाक में ghee की बूंदें डालें, गाय की ghee की बूंदें डालें, तो ये जितने भी आपका कफ, सोर थ्रोट, ये जितने भी इश्यूज़ हैं ना, ये चले जाएंगे। दूसरा, जिनको बहुत जल्दी एंग्जाइटी होती है और गुस्सा आता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। ghee जो होता है आपके ब्रेन सेल्स को हेल्दी रखता है। इनफैक्ट आपके बॉडी के जितने ओवरऑल बॉडी के सेल्स को यंग रखता है, उनकी साइकिल को हेल्दी रखता है, उनकी साइकिल को नॉर्मल रखता है।
डिमेंशिया, अल्जाइमर जैसी डिजीज़ को ट्रीट करने में काफ़ी हेल्पफुल है। कई लोगों को प्रॉब्लम होती है नाक में घी डालने से, तो वो अपनी नाक में हल्का सा जैसे क्रीम लगाते हैं वैसे आप अपनी नाक में हल्का हल्का लगाना शुरू कीजिए। जब आपकी आदत बन जाएगी तो आप इसे सीधे भी डाल सकते हैं। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि घी जो है वो गाय का प्योर घी होना चाहिए, इसकी समझ आपको होनी चाहिए। घी में अच्छी क्वांटिटी में हेल्दी फैट, विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं, आई की हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं, आपकी स्किन और हेयर और ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं, जो सेल्स को की हेल्थ लाइफ को इम्प्रूव करता है। और दूसरा इसमें एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और फैट फैट्स जो होते हैं वो विटामिन काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में मिलते हैं, हेल्दी फैट होता है और अच्छी क्वांटिटी में एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो कि कैंसरस सेल से फाइट करते हैं और कैंसर से आपको प्रिवेंट करते हैं। तो अगर आपको प्योर घी मिलता है, अगर आपको प्योर घी की समझ है, नहीं है तो समझिए, और अगर है तो आप रिफाइंड ऑयल की जगह घी का इस्तेमाल कीजिए या सरसों के तेल का इस्तेमाल कीजिए। मैं सरसों के तेल पे भी एक वीडियो बनाऊंगी। आपको जिन जिन लोगों को pigmentation का इशू है ख़ास तौर पे मैं उनके लिए बोल रही हूँ, वो अपना रिफाइंड ऑयल का यूज़ माइनस में कर दें, बहुत कम यूज़ करें। ज़्यादातर या तो सरसों का तेल यूज़ करें या घी का तेल यूज़, घी घी यूज़ करें। जिन लोगों को pigmentation, dark स्पॉट्स और स्किन के जितने भी इश्यूज़ हैं, अगर उनको ये प्रॉब्लम नहीं जा रही है सब हेल्दी फूड खा के भी, तो कुछ दिनों के कुछ दिनों के लिए क्या फॉर लाइफ वो रिफाइंड ऑयल का यूज़ बंद कर दीजिए और उसकी जगह आप यूज़ करिए घी या फिर सरसों का तेल। आपके जो स्किन है उसमें बहुत चेंजेस आएंगे अगर आप एक कॉन्टीन्यूसली घी का यूज़ करते हैं या फिर कड़वे तेल का यूज़ करते हैं। जो आप सब्ज़ी बनाते हैं वो कड़वे तेल में बनाने की कोशिश कीजिए या घी में बनाइए। जहाँ जितना आप घी और इन कड़वे तेल का यूज़ करेंगे, जिसको हम सरसों का भी तेल कहते हैं, आपकी स्किन में जो डार्क स्पॉट्स और pigmentation है इसकी प्रॉब्लम बहुत जल्दी सॉर्ट आउट होगी, क्योंकि जो रिफाइंड ऑयल होता है वो भी एक वजह होता है pigmentation, हाइपर pigmentation और डार्क स्पॉट्स का। तो आप इसको बंद करिए और इसको यूज़ करके ये आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ बंद करके घी और सरसों के तेल का यूज़ शुरू कर दीजिए। हार्मोन बैलेंस करने में भी घी काफ़ी हेल्पफुल है। तो जिन लोगों को हार्मोन इम्बैलेंस का इशू है वो भी घी को अपनी डाइट में कंटिन्यूसली रखें। घी जो है वो ब्यूटायरिक एसिड का एक बहुत अच्छा सोर्स है और ब्यूटायरिक एसिड जो होता है वो आपकी कोलोन की हेल्थ को बहुत अच्छा रखता है, कोलोन को एनर्जी देता है, जिसकी वजह से आपकी इंटेस्टाइन जो होती है वो हेल्दी रहती है, आपकी आंतें हेल्दी रहती हैं और आपका जो डाइजेशन होता है वो अच्छा रहता है। इनफैक्ट जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है, अगर वो रात में गर्म दूध के साथ, यानी कि वार्म मिल्क जिसको आप आराम से पी सकें, उसमें अगर एक टीस्पून या उससे भी छोटा स्पून घी डाल करके पिएंगे तो कॉन्स्टिपेशन का इशू भी घी जो है वो सॉर्ट आउट कर देता है। डाइजेशन में हेल्पफुल है, weight loss में हेल्पफुल है क्योंकि उसमें गुड फैट होता है। आपकी ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छा है, आपकी हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा है, आपकी स्किन और हेयर के लिए अच्छा है, आपके पूरे जो ये जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके लिए अच्छा है। तो कितनी तरीके से घी जो है वो आपको हेल्प कर रहा है, आपके फ्री रेडिकल्स रिमूव कर रहा है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ा रहा है। लेकिन शर्त यही कि घी जो है वो प्योर होना चाहिए और कोशिश कीजिए कि आप cow ghee का इस्तेमाल ज़्यादा करें क्योंकि उसमें गुड फैट्स और ओमेगा फैटी एसिड्स जो है वो ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से cow ghee को ज़्यादा अच्छा माना जाता है। और cow ghee good cholesterol को बढ़ाता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। आज से ही आप घी का यूज़ करिए, रिफाइंड ऑयल का यूज़ बंद कर दीजिए। अगर आपको पूरियाँ तलनी है तो ऑब्वियसली आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ करिए, लेकिन उसके अलावा आप घी और कड़वे तेल का यूज़ अपनी डाइट में करिए, अपने खाने बनाने में करिए। आपको अपनी स्किन में अपने जो भी इश्यूज़ आ रहे हैं डेली लाइफस्टाइल से रिलेटेड, उसमें आपको काफ़ी जल्दी राहत मिलेगी। आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिए और घी यूज़ करके मुझे बताइए आपकी स्किन में कितना फ़र्क आया है रिफाइंड ऑयल को स्टॉप करने के बाद और घी का इस्तेमाल करने के बाद। कम से कम आपको एक दो महीने का में चेंजेस नज़र आएंगे अपने स्किन में, अपने पूरे लाइफस्टाइल में, आ, आपकी लाइफ में बहुत से चेंजेस आपको दिखेंगे। तो प्लीज़ कमेंट करिए किसने रिफाइंड ऑयल का यूज़ करना बंद कर दिया है और घी का यूज़ शुरू कर दिया है, और अच्छे अच्छे कमेंट्स डालिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye and take care.